तो हेलो गाइस, तो आज का टॉपिक है drug metabolism. तो गाइस टॉपिक बहुत ही इजी है, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखें, जिससे क्या हुआ जितने भी डाउट होंगे आपके सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो गाइस हम पहले बात कर लेते हैं metabolism के बारे में। तो गाइस metabolism क्या होता है, जैसे सपोज मान लो हम कोई भी चीज़ सोच रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, ठीक है, मैं पेन हिला रहा हूँ ना, तो इसमें हमारे पास क्या लग रही है, कोई एनर्जी लग रही है। ये एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है, जब हम भोजन इंटेक करते हैं। तो गाइस जब हम भोजन खाते हैं तो भोजन में हमारे पास कुछ होते हैं, प्रोटीन्स भी होते हैं, कुछ ग्लूकोज भी होते हैं। ये ग्लूकोज है अपना कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में। कन्वर्ट कैसे होता है, ये जो ऑक्सीजन आके ग्लूकोज को ब्रेक कर देता है, तो वो जो अपना ग्लूकोज है अपना एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं metabolism. तो इसमें हम जो ड्रग की बात करेंगे ना कि अपने फूड की। तो इसमें जो drug metabolism है इसे हम बोल सकते हैं Biotransformation. इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा ड्रग होता है एक केमिकल फॉर्म से दूसरी केमिकल फॉर्म में कन्वर्ट होता है। तो गाइस जो अपने मोस्टली जो ड्रग्स होते हैं 70 से 80% अपने लिपोफिलिक नेचर के होते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, जो अपना लिपिड सोल्युबल ड्रग है उसे कन्वर्ट करते हैं वाटर सोल्युबल ड्रग में, और इसमें क्या करते हैं, जो अवॉइड करते हैं रीअब्जॉर्प्शन के द्वारा और एक्सक्रीशन के द्वारा हम इसे बॉडी से बाहर निकाल लेते हैं। तो गाइस जो अपने लिपिड सोल्युबल है ये अपने नॉन पोलर होते हैं, और जो अपने वाटर सोल्युबल है ये अपने पोलर होते हैं। तो गाइस जिसमें क्या होता है, जैसे देखो सिंपल वे में समझे तो, तो जैसे देखो हमारे पास क्या है, जब हमारे पास ड्रग्स हैं, ठीक है, ये हमारे पास ड्रग्स हैं, ये अपने ड्रग्स कौन से होते हैं, अपने लिपोफिलिक होते हैं, ठीक है, लिपोफिलिक है, ये अपने लीवर में गए, देन लीवर में क्या हुआ, इसका metabolism हो गया, ठीक है। आफ्टर क्या हुआ, जो मेटाबोलाइट होके अपना किडनी के द्वारा, ठीक है, किडनी में जाएगा, देन किडनी के में अपना यूरिन के द्वारा अपना जो बॉडी है उसका एक्सक्रीशन प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। मतलब जो ड्रग है अपने पहले कौन से थे, अपने लिपोफिलिक के थे, ठीक है, देन लिपोफिलिक से अपना हाइड्रोफिलिक में कन्वर्ट हुए, देन जो हाइड्रोफिलिक होते हैं इसकी जो पोलैरिटी होती है इंक्रीज होती है, मतलब ये जल्दी अपनी बॉडी से अपनी किडनी से बाहर निकल जाएंगे, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं metabolism. तो गाइस जो metabolism है, ठीक है, इसमें जो ड्रग होते हैं हमारे स्टार्टिंग में कौन से होते हैं, लिपोफिलिक होते हैं। तो जो लिपोफिलिक है उसे हम कन्वर्ट करते हैं हाइड्रोफिलिक में। तो गाइस जो लिपोफिलिक है उसे हम बोल सकते हैं लिपिड सोल्युबल, और हाइड्रोफिलिक को हम बोल सकते हैं वाटर सोल्युबल। तो गाइस जितना ज़्यादा वो जो ड्रग है अपना वाटर सोल्युबल होगा उतनी जो उसकी पोलैरिटी है इंक्रीज होगी, मीन्स जल्दी घुल जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, जो ड्रग है वो हमारा एक्टिव ड्रग होते हैं, ठीक है, उसे जो अपना ड्रग है एक्टिव ड्रग होते हैं, और जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स दे देते हैं तो उसी को हम बोलते हैं एक्टिव ड्रग, मतलब जो अपना असर दे देते हैं उसी को हम बोलते हैं एक्टिव ड्रग। तो एक्टिव ड्रग से हम उसे कन्वर्ट करते हैं इनएक्टिव फॉर्म ऑफ ड्रग में। तो जो अपना फार्माकोलॉजिकल जो रिस्पॉन्स है वो नहीं देते हैं तो उन्हीं को हम बोलते हैं इनएक्टिव ड्रग। तो इसमें हमारे पास कुछ और भी ड्रग्स होते हैं जो हम कन्वर्ट करते हैं इनएक्टिव ड्रग से एक्टिव फॉर्म में, मतलब हम बोल सकते हैं एक्टिव फॉर्म ऑफ ड्रग में। जैसे एग्जांपल की हमारे पास हो गया मॉर्फिन हो गया, तो हम मॉर्फिन को कन्वर्ट करते हैं मॉर्फिन सिक्स ग्लूकोनाइड, जो हमारा क्या होता है एक्टिव फॉर्म में चेंज हो जाता है। तो गाइस जो अपने मोस्टली जो ड्रग्स होते हैं अपने कौन से होते हैं, लिपोफिलिक नेचर के होते हैं। तो लिपोफिलिक नेचर में 70 से 80% लगभग हो जाते हैं।
तो जो अपने लिपोफिलिक सोलबल होते हैं, ठीक है, मतलब अपने लिपिड फिलिक होते हैं, मतलब लिपोफिलिक होते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो metabolism के द्वारा अपना एक्सक्रीशन हो जाता है। तो गाइस कुछ ड्रग्स अपने कौन से होते हैं, हाइड्रोफिलिक होते हैं, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल के लिए हमारे पास है स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो गाइस जहाँ पे लास्ट में जिस ड्रग के पीछे अपना माइसिन लगा होता है वो अपने एंटीबायोटिक होते हैं। तो गाइस ये अपने हाइड्रोफिलिक है, तो जो अपना फॉर्म है ये चेंज नहीं करेंगे, तो इजीली अपना जो, जो अपना metabolism है हो जाएंगे, मतलब metabolism हो जाएंगे और जो अपना एक्सक्रीशन प्रोसेस हो जाएगा इजीली। तो गाइस मेटाबोलाइट्स क्या होता है, तो गाइस जैसे देखो जो ड्रग है कन्वर्ट हो जाते हैं आफ्टर metabolism के बाद, वो हमारे बोलते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं मेटाबोलाइट्स। जैसे एग्जांपल की हमारे पास है, जैसे देखो ये हमारे ड्रग्स थे, ठीक है, ये ड्रग थे, आफ्टर metabolism के बाद जो हमारे ड्रग्स मिला है, ठीक है, जैसे देखो ये हमारे ड्रग हैं, ये हमने metabolism के द्वारा हमें जो मिले हैं इन्हीं को हम बोलते हैं मेटाबोलाइट्स, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो अपना गाइस ड्रग का metabolism है ना, दो फेज के द्वारा होता है, Phase-1 and Phase-2। तो गाइस तो अपना Phase-1 है, तो इसमें जो metabolism है अपना इंजेक्शन के द्वारा होता है, ऑक्सीडेशन हो गया, रिडक्शन हो गया, इसके अंदर और भी रिएक्शन आती है, जैसे साइक्लाइजेशन हो गया, डीसाइक्लाइजेशन हो गया। इंजेक्शन के द्वारा क्या होता है, Phase-1 में जो metabolism होता है, देन जो मेटाबोलाइट्स ए में क्या होता है, जो अपना किडनी के थ्रू अपना एक्सक्रीशन प्रोसेस होता है। देन क्या होता है, कुछ ड्रग अपने हैं अपना मेटाबोलाइट्स ए के द्वारा मतलब किडनी के द्वारा बाहर नहीं निकल पाते हैं, तो अपना Phase-2 में आ जाते हैं। देन Phase-2 में क्या होता है, अपना कंजुगेशन रिएक्शन होती है। देन कंजुगेशन क्या होता है, जैसे देखो समझे तो हमारे पास क्या है, ये ड्रग है, सपोज मान लो हमारे पास ये ड्रग है, देन इसे क्या होगा, इसकी जो शेप है चेंज हो गई, ठीक है। जैसे देखो ये ड्रग था हमारा, ये थोड़ा ऐसे हो गया, मतलब इसमें शेप में थोड़ा बदल जाना है, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं कंजुगेशन, ठीक है। देन इसे वो क्या बोलते हैं गाइस, कंजुगेशन। देन मेटाबोलाइट्स बी में क्या होता है, ये यूरिन और बाइल के थ्रू जो अपना एक्सक्रीशन प्रोसेस होता है। तो गाइस जो अपना लीवर है, ठीक है, जो लीवर में अपना जो metabolism है सबसे ज़्यादा होता है। क्यों होता है, क्योंकि इसमें हाईएस्ट अमाउंट में जो अपने एंजाइम्स होते हैं प्रेजेंट होते हैं एज कंपेयर टू अपने किडनी, इंटेस्टाइन, अपने लंग्स हो गए और अपने पास प्लाज्मा हो गया। इस सब में क्या होता है, जो मन्यूर मात्रा में अपना metabolism होता है। तो गाइस अपना Phase-1 में क्या होता है, जो अपना metabolism है ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, इन सब के द्वारा होता है। तो ये रिएक्शन क्या करती हैं, इनकी जो ड्रग है उसकी पोलैरिटी को इंक्रीज कर देती हैं। देन जो पोलैरिटी है वो इंक्रीज होगी, देन क्या होगा, इजीली जो अपना ड्रग है बाहर निकल जाएगा किडनी के थ्रू। जैसे ये देखो जो हमारा ड्रग होता है लिपोफिलिक है तो इसको हम बोलते हैं लिपिड सोलुबल, अगर हाइड्रोफिलिक है तो इसे हम बोलेंगे वाटर सोलुबल। तो गाइस जो लिपोफिलिक होते हैं, ठीक है, वो पोलैरिटी को डिक्रीज करते हैं। अगर जो ड्रग है हमारा हाइड्रोफिलिक है, देन क्या करेगा, जो पोलैरिटी को इंक्रीज कर देगा। तो सिंपल वे में समझें, जैसे हमारे पास जितने भी ओएच अपने हाइड्रोक्साइल ग्रुप हैं, ठीक है, इसे हम बोलते हैं हाइड्रोक्साइल ग्रुप, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्साइल ग्रुप। जितनी ज़्यादा अपने हाइड्रोक्साइल ग्रुप लगे होंगे उतनी जो पोलैरिटी है उसे इंक्रीज होगी, ठीक है, उतनी पोलैरिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो इसमें क्या होते हैं गाइस, इजीली अपने बॉडी से मतलब किडनी से बाहर निकल जाते हैं। ये कौन सी रिएक्शन होती है, अपने दो नॉन सिंथेटिक रिएक्शन होती है, मतलब अपनी नेचुरल रिएक्शन होती है, और इसको हम बोलते हैं इसमें हमारे पास होती है फंक्शनलाइजेशन रिएक्शन होती है, मतलब इसमें जो फंक्शनल ग्रुप का एडिशन होता है। तो हमारे पास इसके अंदर रिएक्शन आती है, जैसे ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गया। तो गाइस सिंपल वे में समझे तो जो ऑक्सीडेशन है उसकी जो डेफिनेशन क्या होती है, addition of oxygen and removal of hydrogen, ठीक है। या हम बोल सकते हैं नेगेटिवली चार्ज ऑन रेडिकल या पॉजिटिवली चार्ज ऑन रेडिकल। तो गाइस इसमें क्या होता है, जो अपना ऑक्सीडेशन होता है मेन प्रोसेस होता है अपना metabolism का। क्यों होता है, जो हमारा ग्लूकोज था ना, ये देखो जो ग्लूकोज था हमारा जब ब्रेक हो रहा था एनर्जी में, तो एनर्जी में ब्रेक कैसे कैसे हो रहा था, ऑक्सीजन की हेल्प से हो रहा था। तो इसमें जो ऑक्सीजन है, जो ऑक्सीडेशन है अपना मेन metabolism का प्रोसेस होता है। इसमें हमारे पास कुछ इंजाइम्स आते हैं, जैसे अपने पास हो गया माइक्रोजोमल इंजाइम्स होते हैं जो हमारा लीवर में होता है, ये इसकी फैमिली है साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी, ठीक है, ये क्या है इसकी, इसकी फैमिली है। देन इसमें क्या और भी इंजाइम्स आते हैं, जैसे अपने हो गए नॉन माइक्रोजोमल होगी इंजाइम और मोनोअमाइन ऑक्सीडेज हो गया। इसके अंदर हमारे पास इंजाइम्स आते हैं। तो गाइस इसके अंदर फर्दर अपने पास तीन रिएक्शन है जिसको देख लेते हैं। Then oxidation at nitrogen atom पे देखेंगे, जैसे हमारे पास ये अपने पास ग्रुप है आर एन एच टू है। देन क्या करेंगे, ऑक्सीडेशन क्या होता था, अगर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, देन क्या कर देंगे, जो ऑक्सीजन है इसका एडिशन कर देंगे, यहाँ पर R N H O H आ गया, ठीक है। तो हमारे पास ड्रग के लिए एग्जाम्पल होगी क्लोरफेनिरामाइन और डैप्सोन। तो गाइस सेकंड रिएक्शन हमारे पास है ऑक्सीडेशन एज सल्फर एटम। तो सल्फर एटम पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। जैसे ही देखो हमारे पास क्या है, यहाँ पर एस एच टू है, ठीक है। देन क्या कर देंगे, यहाँ पर ऑक्सीडेशन मीन्स होता क्या है गाइस, और मतलब ऑक्सीजन का addition and removal of hydrogen. यहाँ पे जो हाइड्रोजन है रिमूव हो जाएगा, देन ऑक्सीडेशन का एडिशन हो जाएगा। यहाँ पर जो ऑक्सीजन है इसका एडिशन हो गया, देन इसका जो रिमूवल हो गया, ठीक है, इजीली। तो इसके लिए ड्रग की एग्जांपल होगी क्लोरप्रामेजीन एंड सेकंड हमारे पास है क्लोरैम्फेनिकोल। तो थर्ड हमारे पास है एलिफेटिक हाइड्रोक्सिलेशन। तो गाइस एलिफेटिक को हम एरोमेटिक ही बोल सकते हैं। तो हाइड्रोक्सिलेशन में क्या होता है, एडिशन ऑफ हाइड्रोक्साइल ग्रुप होता है। जैसे हमारे पास एक कंपाउंड है, यहाँ हम क्या कर देंगे, जो OH है, ठीक है, यहाँ पर O है, देन ये क्या देंगे, जब इसको एडिशन करेंगे देन जो ये वाला बॉन्ड होगा ना, यहाँ के साथ एक H भी होता है, देन जो OH के साथ O के साथ अपना बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। तो अपने पास जो हाइड्रोक्साइल ग्रुप है ऐड हो जाएगा। तो इसके लिए ड्रग की एग्जाम्पल होगी हमारे पास ibuprofen, tolbutamide and then chlorpropamide. तो सेकंड है रिडक्शन। तो गाइस रिडक्शन की जो सिंपल डेफिनेशन क्या होती है, addition of hydrogen and removal of oxygen, या हम बोल सकते हैं positively charge on radical, negatively charge on radical. तो गाइस इसके अंदर हमारे पास फर्दर रिएक्शन आती हैं, जैसे हमारे पास नाइट्रो रिडक्शन हो गया, नाइट्रो पे रिडक्शन करेंगे तो रिडक्शन मीन्स क्या होता है, addition of hydrogen and removal of oxygen. Then क्या कर देंगे, जो ऑक्सीजन का यहाँ रिमूव कर देंगे और हाइड्रोजन का यहाँ एडिशन कर देंगे, तो हमारे पास सिंपल ही आ गई। तो इसके लिए ड्रग की एग्जाम्पल होगी क्लोरैम्फेनिकोल। स्टेट हम बनाएंगे टू अराइल अमाइन मेटाबोलाइट्स। तो सेकंड हमारे पास है कीटो रिडक्शन। देन क्या करेंगे इसमें, जैसे देखो हमारे पास है ये डबल बॉन्ड है ना, ये डबल बॉन्ड को हम ब्रेक कर देंगे, एक हाइड्रोजन हमारे पास यहाँ लग जाएगा और एक हाइड्रोजन हमारे पास यहाँ लग जाएगा, कार्बन के साथ, ठीक है। तो इसके लिए ड्रग की एग्जांपल होगी कोर्टिसोन से हम बनाएंगे हाइड्रोकोर्टिसोन। तो गाइस इसके अंदर और भी रिएक्शन आते हैं, जैसे हमारे पास हो गया साइक्लाइजेशन हो गया और डीसाइक्लाइजेशन हो गया। तो गाइस हम साइक्लाइजेशन में हम क्या करते हैं, हम स्ट्रेट चेन कंपाउंड से हम प्रिपेयर करते हैं या हम बोल सकते हैं फॉर्मेशन करते हैं रिंग स्ट्रक्चर का, उसी को हम बोलते हैं साइक्लाइजेशन। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास ड्रग हो गया प्रोगुआनल। तो हमारे पास नेक्स्ट है डीसाइक्लाइजेशन। तो इसमें क्या होता है, हम रिंग स्ट्रक्चर कंपाउंड से हम प्रिपेयर करते हैं या हम फॉर्मेशन करते हैं स्ट्रेट चेन कंपाउंड को, उसको हम बोलते हैं डीसाइक्लाइजेशन। तो एग्जाम्पल के लिए हमारे पास ड्रग हो गया फेनिटोइन। जैसे ये देखो ये स्ट्रेट चेन कंपाउंड है हमारे पास, ये स्ट्रेट है, देन हमने कर दिया इसको, हमने प्रिपेयर किया एक रिंग स्ट्रक्चर में, ठीक है, इसको हम बोलेंगे साइक्लाइजेशन। क्या बोलेंगे इसको, साइक्लाइजेशन, ठीक है। और इससे हम ये प्रिपेयर करेंगे तो हम उसको बोलेंगे डीसाइक्लाइजेशन। तो हम जब रिंग से हम जब स्ट्रेट चेन को प्रिपेयर करेंगे तो उसे हम बोलेंगे डीसाइक्लाइजेशन, और जब हम स्ट्रेट से हम रिंग को फॉर्मेशन करेंगे, हम प्रिपेयर करेंगे तो उसे हम बोलेंगे साइक्लाइजेशन। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं Phase-2 के रिएक्शन के बारे में। तो Phase-2 में क्या होता है, ये फास्टर होता है, मतलब फास्टर होता है देन अपना Phase-1 रिएक्शन से। इसमें जो metabolism है ना फास्ट होता है एज कंपेयर टू अपने Phase-1 में। तो गाइस जो अपने ड्रग्स होते हैं Phase-1 में अपने बाहर नहीं हो पाते हैं, वो Phase-2 के द्वारा इजीली बाहर हो जाते हैं। और इसके अंदर हमारे पास कुछ सबसेट आते हैं जो अपने कंजुगेशन, जो कंजुगेशन क्या होता था हमने बताया था आपको। जैसे देखो हमारे पास जो ड्रग है, ठीक है, ड्रग की शेप ऐसी है, देन उसमें कुछ चेंज आ जाना, ठीक है, मतलब बदलाव आ जाना, तो इसको हम बोलते हैं कंजुगेशन। तो इसमें हमारे पास एंडोजीनियस सबस्ट्रेट आते हैं, जैसे हो गया हमारे पास ग्लूकोनिक एसिड हो गया, सल्फेट हो गया, ग्लाइसिन हो गया, ठीक है। और हमारे पास क्या होता है इसमें जो, जो इसकी पोलैरिटी है ना, जैसे पोलैरिटी क्या आती है, इसकी डायरेक्शन हो रही है जब अपनी कंजुगेशन होती है ना, जो पोलैरिटी है इसकी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। जो गाइस जो पोलैरिटी इंक्रीज होगी देन क्या हुआ, जो इजीली है ना जो अपना एक्सक्रीशन प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। किसके द्वारा होगा, किडनी के द्वारा होगा, लीवर के द्वारा होगा और फेसेस के द्वारा हो जाएगा। तो इसमें हमारे पास कंजुगेट्स कौन से होते हैं, जो कंजुगेशन प्रोसेस होती है ना उसमें हमारे पास क्या बदलाव होते हैं, ठीक है। तो जैसे देखो जो हमारा जो लिपोफिलिक जो अपना ड्रग होता है अपना हाइड्रोफिलिक में कन्वर्ट हो जाता है, और जो अनआयोनाइज से हमारा आयोनाइज हो जाता है, मतलब उसका डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, और जो मोलिकुलर वेट है ना इसका इंक्रीज हो जाता है, और जो हमारा ड्रग होता है एक्टिव फॉर्म से हम इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो गाइस हम पहले बात कर लेते हैं ग्लूकोनिक एसिड के बारे में। देन हमारे पास इसमें एंजाइम होता है यूडीपी ग्लूकोनाइल ट्रांसफरेज। गाइस जहाँ पे ए एस सी आ जाना वो हमारा क्या होता है, एंजाइम होता है। देन ये क्या करेगा, जो अपना ओ एच ग्रुप होगा, जो अपना हाइड्रोक्साइल ग्रुप होगा, वो कंजुगेट कर लेगा विद ग्लूकोनिक एसिड के साथ। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास ड्रग होती है, ठीक है, ड्रग हमारे पास ये रिएक्शन में देखो जो ड्रग है यूडीपीजीए, ये हमारा इसका रिएक्ट करेगा। देन अपने पास एंजाइम आता है माइक्रोसोमल ग्लूकोनाइल अपना ट्रांसफरेज। देन ये क्या करेगा, अपना ड्रग ग्लूकोनाइड अपना यूडीपी बना देगा। तो भाई इसके लिए ड्रग हमारे पास एग्जांपल के लिए हमारे पास है एस्पिरिन होगी, पीसीएम होगी, पाबा होगी और मोरफाइल होगी, अपने पास डाइजेपाम होगी। तो गाइस जो पाबा की जो फुल फॉर्म होती है ना, पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड होती है। तो सेकंड हमारे पास है सल्फेट। सल्फेट क्या करता है, जो इसमें एंजाइम आता है सल्फो और ट्रांसफेरेज, ये जो एंजाइम है ये अपना फिनोलिक जो कंपाउंड्स होते हैं, जो स्टेरॉइड वाले कंपाउंड्स होते हैं, इनके साथ अपना जो सल्फेट बना के अपना जो स्ट्रक्चर है ना चेंज कर देता है, ठीक है। तो इसके लिए एग्जांपल हो गई ड्रग मिथाइल डोपा। और थर्ड हमारे पास है एसिटाइलेशन। देन एसिटाइलेशन में क्या होता है, जो अपना एसिटाइल कोएंजाइम है, ठीक है, ये कंजुगेट कर लेगा अमाइन और अपना हाइड्रोजन ग्रुप को, ठीक है। जैसे हमारे पास रिएक्शन है, यहाँ पर आर एन एच टू था, ठीक है, देन ये एच है ना, यहाँ पर दो एच है ना, यहाँ पर जो एक एच है यहाँ बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर सी ओ सी एच थ्री अपना ज्वाइन हो जाएगा। तो जो एसिटाइल कोएंजाइम है ये करता है, जो इसका स्ट्रक्चर है ना चेंज कर देगा, मतलब जो स्ट्रक्चर पहले ये था देन अब चेंज हो गया, ठीक है, इसी को हम बोलेंगे एसिटाइलेशन। तो इसमें हमारे पास कुछ ड्रग्स आते हैं, जैसे सल्फोनामाइड्स हो गया, डेप्सोन हो गया, हाइड्राजीन हो गया। तो गाइस आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश जरूर करूंगा। तो गाइस इसके जो नोट्स हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।